अभी खबर आ रही है कि मुख्तार अंसारी की इलाज के दौरान निधन हो गया है। आइए विस्तार से जानते हैं उनके बारे में। यूपी की सियासत में बाहुबली मुख्तार अंसारी किसी पहचान के मोहताज नहीं है। गाजीपुर की मऊ विधानसभा सीट से लगातार पांच बार यूपी विधानसभा का सफर तय कर चुके मुख्तार अंसारी जेल से ही चुनाव जीतते रहे हैं। उनके सियासी सफर की बात करें तो उनके इस सियासी सफर की डगर कठिन और विवादित रही है। विरासत में सियासत तो उन्हें मिली, लेकिन उन्हें यहां पहुंचाने के लिए जरायम की दुनिया से होकर आना पड़ा। असल में मुख्तार अंसारी का ताल्लुक गाजीपुर के संभ्रांत मुस्लिम परिवार से है। इनके दादा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष भी रहे, वहीं इनके नाना सेना के अधिकारी थे, जो महावीर चक्र से सम्मानित हुए। लेकिन मुख्तार अंसारी की आपराधिक फहरिस्त उनके पारिवारिक कीर्ति पर भारी है। मुख्तार अंसारी ने अपने आपराधिक छवि के बल पर सियासत में एक ताकतवर मुकाम हासिल किया। उन्नीस सौ छियानवे में पहली बार बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर मऊ विधानसभा से चुनाव लड़ा और जीत हासिल कर विधानसभा पहुंचे। इसके बाद राजनीतिक गलियारे में बाहुबली मुख्तार अंसारी की तूती बोलने लगी। मऊ विधानसभा क्षेत्र में मुख्तार के नाम का सिक्का चलता, तभी तो उन्होंने तीन विधानसभा चुनाव जेल में बंद रहकर जीत लिए। मुख्तार अंसारी ने वर्ष 2002, 2007, 2012 और 2017 में जीत हासिल की। इस दौरान मुख्तार सपा, बसपा, अपना दल जैसे अलग अलग दलों का चक्कर लगाने के बाद अपनी पार्टी का गठन किया। कृष्णानंद हत्याकांड के बाद सुर्खियों में आए मुख्तार। मुख्तार अंसारी का नाम 2005 में उस वक्त पूरे देश में चर्चित हो उठा जब बीजेपी विधायक कृष्णानंद राय की हत्या में उसका नाम आया। लाइट मशीन गन केस में नाम आने के बाद से वह चर्चा में थे। 2005 में एक विधायक की हत्या के मामले में उसका नाम आने बाद उसने राजनीतिक गलियारे में भी हलचल मचा दी। हालांकि जब कृष्णानंद राय की हत्या हुई तो उस समय मुख्तार जेल में बंद थे, लेकिन इस बात की चर्चा थी कि मुख्तार अंसारी ने जेल से ही विधायक कृष्णानंद राय की हत्या करा दी। विधायक कृष्णानंद राय की हत्या के पीछे मुख्तार अंसारी का हाथ होने की वजहों को लेकर कई अटकलें लगती रही हैं। कहा जाता है कि यूपी की मोहम्मदाबाद विधानसभा सीट पर मुख्तार अंसारी और उनके भाई अफजाल अंसारी का प्रभाव था।
उन्नीस सौ पिचासी से लगातार ये सीट अंसारी परिवार के कब्जे में रही, लेकिन 2002 में बीजेपी उम्मीदवार कृष्णानंद राय ने अफजाल अंसारी को हराकर यह सीट हथिया ली, जो मुख्तार के सियासी कद पर दाग साबित हो रही थी। इस वजह से विधायक कृष्णानंद की हत्या कराई गई। बसपा से चुनाव जीतने के बाद मुख्तार का सियासी कद इतना बढ़ गया कि वह पार्टी के टिकट बंटवारे में भी हस्तक्षेप करने लगे। इस दौरान बसपा में टिकट बंटवारे को लेकर बसपा सुप्रीमो से भी उनकी कड़वाहट सामने आई। इसके बाद उन्होंने कौमी एकता दल का गठन किया और चुनाव में जीत हासिल की। बाद में।